हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अंजू के किचन में स्वागत है। आज हम apple और मिल्क से इतना टेस्टी और healthy drink बनाएंगे जिसको आप सुबह के टाइम पी लेते हैं तो सारा दिन energy फुल रहेंगे। आइए देखते हैं कैसे बनेगा। अक्सर हम वीकली vrat रहते हैं या हमारे साल भर में कोई ना कोई vrat त्योहार आते रहते हैं। आजकल अगर आप vrat हैं तो इस drink को जरूर बनाकर पिएं, क्योंकि आजकल apple का भी सीजन है और हम vrat हैं तो इसको बनाकर अगर हम पी लेते हैं तो सारा दिन हमारा पेट भरा रहेगा और हम energy फुल रहेंगे। इसीलिए आप इसको जरूर ट्राई करिएगा। हम 2 apple लिए हैं, apple को हम छील लेंगे। आप चाहें तो छिलका के साथ भी इस drink को बना सकते हैं, लेकिन छिलका बाद में पीते समय हल्का हल्का हमारे मुंह में आएगा तो ना अच्छा लगे, इसीलिए इनको पहले ही हम छील लेते हैं जिससे drink हमारा एकदम स्मूथ बने। अच्छे तरीके से इनको हम पीलर से छील लिए हैं। छिलते समय ध्यान रखेंगे कि apple को हम छील कर नहीं रखेंगे, नहीं तो सेब को अगर हम छील कर रख देते हैं तो कुछ ही देर में बहुत ही जल्दी काला हो जाता है। छीलने के बाद अभी इसका काम खत्म नहीं हुआ है। इनको हमें छोटे छोटे पीस में काटना है। काटने के लिए हम पहले बीच से इनको 2 भाग में काट लेंगे और इनको पतला पतला पीस में करेंगे, जिससे इसके बीज का स्टीम और बीज आराम से निकल जाए, जिससे हम छोटा छोटा पीस आराम से बना लेंगे। इस तरीके से इनको छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं। सेब के फायदे तो सभी जानते हैं। आप हर फल को अपने टेस्ट के हिसाब से और पसंद के हिसाब से खाते होंगे, लेकिन apple ऐसा फल है कि अगर आप बीमार हैं और नहीं भी खाने का मन है तो ज़रूर खाना है। और इससे जो हम drink बनाएंगे वो तो और ही हेल्थी होगा, जिसको हम पीकर energy फुल रहेंगे। इनको हम छोटे छोटे पीस में काट कर एक प्लेट में रख लेंगे, तब drink को बनाएंगे, जिससे यह बहुत फटाफट और जल्दी हमारा drink बन जाएगा। इस तरीके से काट कर इनको हम प्लेट में रख लिए हैं। अब एक मिक्सर जार लेंगे। इस drink में हम कुछ ड्राई fruit भी डालेंगे, जिसमें हम काजू और बादाम लिए हैं। काजू बादाम को पहले से पानी में सोख करके रख दिए थे, जिससे बहुत ही जल्दी स्मूथ हो जाएंगे। और इस जार में हम कटे हुए apple के टुकड़ों को भी डाल देते हैं और अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी डालेंगे। आप जितना मीठा इस drink को बनाना चाहें उस हिसाब से चीनी डालें। हम 2 गिलास बना रहे हैं, इसमें 3 चम्मच चीनी डालेंगे, जिससे पर्याप्त मीठा रहेगा। और चीनी डालने के बाद इसको ग्राइंड कर लेते हैं और इसमें अब 1 गिलास दूध डाल देंगे। 1 गिलास दूध और 2 सेब से हमारा 2 गिलास drink बनके रेडी हो जाता है।
और इनको ग्राइंड करके अच्छे से एक स्मूथ पेस्ट में बना लेंगे। इधर हमारे पास बर्फ है, आइस क्यूब नहीं है, यह हमारे पास बड़ा सा बर्फ का टुकड़ा है। इनको हम क्रश कर लेंगे। क्रश करने के लिए एक किचन टॉवल में लेकर अच्छे से ऊपर से हम बेलना से इनको टैप करते हुए क्रश कर लेते हैं, जिससे यह हमारा आइस क्यूब के जगह यह बर्फ तैयार हो जाएगा। इस तरीके से आइस क्यूब न रहते हुए अगर आपके पास बड़े बड़े बर्फ के टुकड़े हैं तो उनको क्रश करके आप drink के लिए तैयार कर सकते हैं। चलिए इनको भी हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेते हैं। जब हम drink तैयार करेंगे तो उसमें डालेंगे। इस तरीके से यह बर्फ हमारा फटाफट रेडी हो गया है। अगर बड़े टुकड़ों में रहता है तो उनको हम drink में कैसे डालते हैं, इसलिए इनको क्रश कर लिए हैं। एक गिलास लेंगे, गिलास में हम बर्फ को डाल देंगे। आप जितना चिल अपना drink बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें बर्फ डाल दें और इसके ऊपर हम अपने drink को डालेंगे। यह हमारा है apple shake, जो बनाने में बहुत इजी है और सिंपल तरीके से हमारा टेस्टी apple shake है, जो आप vrat में भी इनको आराम से पी सकते हैं और जब आपकी इच्छा हो कभी भी आप इनको बनाकर पी सकते हैं। इनको बनाने में न ज़्यादा सामान की ज़रूरत है, न ज़्यादा झंझट है। हल्का सा डेकोरेशन के लिए इस पर हम कुछ पंखुड़ियाँ डाल देते हैं, जिससे यह देखने में और सुंदर हो जाते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, share करें। आप हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो अगला वीडियो देखने के लिए subscribe करें और ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें कैसा लगा।